फाइरिंग करते ही 260 मीटर पर सेकंड की स्पीड से ये बुलेट extremely high temperatures पर बंदूग से बहार निकली, अगर मैं बुलेट प्रूफ जैकेट की outer covering को हटा दूँ तो इसके अंदर हैं ये 4 layers, सबसे पहली है ceramic layer, फिर aramid fiber layer, फिर vertex layer और लास्ट में ये polyethylene layer, सबसे पहले बुलेट ceramic layer की ceramic disc से टकराएगी, जिससे बुलेट की speed कम हो जाएगी, प्लस बुलेट का ये streamline shape कुछ इस तरह से deform हो जाएगा, इसको चीरते हुए temperature bullet जब इस tight chemical bonds वाली polyethylene layer के contact में आएगी, तो इस polyethylene का contacted part पिघल जाएगा और इस bullet को ऐसे जकर लेगा, 3D animation की मदद से topics को समझना कितना आसान है न, तो इंतजार किस बात का है, जल्दी से subscribe बटन को दबाओ